राजधानी पटना समेत आसपास के इलाकों में गुरुवार की देर रात झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया। तेज हवा के प्रवाह के साथ वर्षा से लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली। मौसम विभाग के अनुसार पटना सहित सिवान, सारण, गोपालगंज, बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद समेत अन्य जिलों में भी 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलने के साथ बारिश से मौसम सामान्य बना रहा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान रिपोर्ट के अनुसार अगले 24 घंटे में Bihar के उत्तर मध्य और उत्तर पूर्व इलाके के जिलों में ठीक ठाक बारिश हो सकती है। राजधानी पटना समेत कई जिलों में बादल छाए हुए हैं। वहीं Bihar में आज मौसम का मिजाज बदला हुआ रहेगा। मौसम विभाग ने छह जिलों में भारी बारिश और वज्रपात की चेतावनी दी है, जबकि 12 जिलों को अलर्ट मोड पर रखा गया है। ऐसा बंगाल की खाड़ी में बन रहे कम दबाव के क्षेत्र और मानसून की ट्रफ रेखा के कारण हो रहा है। मौसम विभाग ने पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, शिवहर, सीतामढ़ी और मधुबनी में भारी बारिश के साथ वज्रपात की आशंका जताई है। इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही पटना, नालंदा, वैशाली, सारण, समस्तीपुर, भोजपुर, मधुबनी, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज और सिवान जिलों में भी बारिश और वज्रपात का येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं पूरे राज्य में मौसम का मिजाज मॉडरेट रहने की संभावना है। इन जिलों में ठनका गिरने की संभावना के मद्देनजर लोगों को आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से सचेत किया गया है। बारिश और वज्रपात को लेकर अगले 24 घंटे सावधान रहने की जरूरत है। वहीं मौसम का मिजाज बदलते ही झमाझम वर्षा ने लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत दी है। बारिश के कारण तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। राजधानी पटना में बारिश नहीं हुई, लेकिन तापमान में 1.9 डिग्री सेल्सियस की गिरावट के साथ 32.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सबसे अधिकतम तापमान अरवल में 36.4 डिग्री सेल्सियस और सबसे कम तापमान कटिहार जिले में उनतीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। प्रदेश का औसत तापमान 32 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा।